नमस्कार दोस्तों, तो आज हम लोग बात देखते हैं कि क्या amfan से सबक सीखेंगे हम, यानी कि जो amfan तूफान आया हुआ था तो क्या उससे सीख सीखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि आखिर आया कहाँ है। तो सरकारी आंकड़ों के अनुसार आपके बहत्तर लोगों की मृत्यु आपकी पश्चिम बंगाल में हुई है इसकी वजह से, और उड़ीसा में आपकी बारह तेरह लोगों की मौत हुई है। लेकिन एक बात अब लोग हमेशा जानते हैं कि ये सरकारी आंकड़े हैं, हकीकत में क्या होती है वो अलग बात आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब कम लोग गए हुए हैं, बहत्तर लोग गए हुए हैं, तो तबाही कुछ कम आई हुई है। इसका मतलब एक कतई नहीं है, क्योंकि कई हजार घर उखड़ गए, कई पेड़ों की हालत देखी होगी आप लोगों ने अगर समाचार टीवी में देखी होगा तो। इसका नाम amfan थाईलैंड ने दिया हुआ था, और यहाँ आपका है ये उड़ीसा हो गया, और ये आपका वेस्ट बंगाल हो गया, पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि ना तो हम कभी सीखे हैं और ना ही सीखेंगे, क्योंकि आज थोड़ी है, पाँच से छः दिन पहले पता चल गया था हमें कि एक कोई तूफान आने वाला है amfan, तो हमें पहले भी सचेत हो जाना चाहिए था। और हमारी टीमों को पहुंचने के बाद भी सत्तर से अगर चलिए सरकारी आंकड़े ही आप लोग मान लीजिए तो अस्सी पचासी लोग मरना कम नहीं है। जब हमें पता है कि मौत सामने आ चुकी है, फिर भी हम लोग मौत के मुंह में जा रहे हैं। यानी कि सरकार को पता था, चेतावनी दे दी गई थी, उसके बाद भी आपके इतने लोग मारे गए, ठीक है। चाणक्य को आप लोग जानते होंगे, चाणक्य ने क्या बोला था? दूसरों की गलतियों से सीखो, अपने ही ऊपर उपयोग करके सीखने में तुम्हारी उम्र कम पड़ेगी। इसको हम लोगों ने कभी फॉलो भी नहीं किया है, क्योंकि जब हमारे यहाँ कोरोना वायरस आपका चीन में गया, चीन में से उत्पत्ति होती है उसकी, इंग्लैंड होते हुए, ब्रिटेन होते हुए आपका अमेरिका पहुंच जाता है। उसके बाद भी अपने यहाँ जनवरी के लास्ट तक सब नॉर्मल रहता है, एक दो केस निकलते हैं। उसके बाद भी हम लोग नहीं सीखे, हमारी सरकारों ने कोई काम नहीं किया, यानी कि ना उसके प्रति जागरूक। जब पता था कि ये फैल रहा है, अमेरिका में तबाही मचा दी, ब्रिटेन में तबाही मचा दी, तो हमें सचेत हो जाना चाहिए था, लेकिन हम नहीं। इससे पहले भी आपके उड़ीसा में आए हुए हैं, फैलिन तूफान था, ये आते रहे हैं, कोई नया नहीं है तूफान ये, फिर भी हम लोगों ने उससे नहीं सीखा है और ना ही हम सचेत हुए। तो ये हाल वही है कि जब तक दो चार दस पचास मौत के मुँह में नहीं चले जाते हैं, जब तक लोगों को यानी कि हमारी सरकारों को कुछ दिखता ही नहीं। अब आप ही सोचिए कि कोरोना, चलिए कोरोना की तो दवाई नहीं है, कोरोना वायरस की कोई वैक्सीन नहीं बनाएगी, लेकिन इन्हें तो बचाया जा सकता था कि नहीं बचाया जा सकता था? अगर सरकार प्रयास करती तो नहीं बचाया जा सकता, नॉर्मल सी बात है, बचाया जा सकता था।
तो ये आर्टिकल लिखते हैं हमके एम शशिधर रेड्डी, ये पूर्व अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं एन डी एम ए के। पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भारी तबाही मचाता हुआ amfan तूफान भारत से गुजर चुका है। जब हवा एक सौ पंचानवे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रही है और तेज बारिश का उसे साथ मिले तो उसकी राह में आने वाली हर चीज का नुकसान स्वाभाविक है। मगर amfan में अच्छी बात यह यह रही कि इसमें मौतों की संख्या थामने में, में बहुत हद तक सफल रहे। ये अंदाजा हम लोग बहुत पहले लगा सकते थे कि जब आपकी महामारी आती थी कुछ सालों पहले तो हमें मालूम नहीं रहता था और मौत के मुंह में चले जाते थे। वर्षा की चेतावनी हमें पहले नहीं मिल पाती थी, कोई तूफान आ रहा है उसकी भी हमें, या फिर कोई भूकंप आ रहा है इसकी हमें चेतावनी पहले नहीं मिल सकती थी। लेकिन अब तो हमारे पास इस तरह के उपकरण हो गए कि वो चार से पाँच छः दिन पहले आपको बता देता है कि एक भारी तूफान आने वाला है। फिर भी अगर हम लोग सतर्क नहीं होते हैं तो ये तो गलत है ना, नहीं है गलत। हाँ, सार्वजनिक और निजी संपत्ति को क्षति जरूर पहुंची है। याद रखिए, पाँच छः दिन पहले पहुंचने के बाद भी लोग तो कम मरे, यानी कि अस्सी पचासी लोग कम ही होते हैं। अब जो मरे हैं और जो उनके जिनके परिवार से गए उनसे पूछिए कि कितने कम होते हैं, कितने ज़्यादा हो सकते। लेकिन इसमें अगर अच्छे से व्यवस्था इतनी कर ली गई उसके बाद भी इतनी मौतें हुई, लेकिन सार्वजनिक संपत्ति और निजी संपत्ति की क्षति बहुत बड़े स्तर पर पहुंची है। पच कुछ पर कुछ जरूरी मानकों का पालन किया गया होता तो इसे भी सीमित रखना संभव था। फिलहाल amfan से हुई तबाही का ठीक ठीक आकलन लगाना लगाया जा रहा है। किसी भी तूफान से लड़ने के लिए पूर्व सूचना सबसे कारगर हथियार मानी जाती है। इसका अर्थ है कि संकट के आने का अंदेशा कब लगाया गया, उस बाबत संबंधित शासन प्रशासन को सूचना कब जारी की गई। यह सूचना कितनी जितनी सटीक होती है, जान माल का नुकसान कम करने में शासन प्रशासन को उतनी ही ज़्यादा मदद मिलती है। भारतीय मौसम विभाग इस पहलू पर पिछले काफ़ी समय से गंभीरता से काम कर रहा है, जिसके अच्छे नतीजे आए। अक्टूबर दो हज़ार तेरह में ही उड़ीसा में आए फैलिन तूफान की पूर्व सूचना से हमें काफ़ी फायदा मिला था। संकट आने से पहले ही लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाकर उनकी जान बचाई गई थी, जबकि उस वक्त अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने बड़ी संख्या में लोगों की मौत का अंदेशा लगाया जाता था।
आज भीषण तूफान जैसी आपदाओं से यदि लोगों की जान बचाई जा रही है तो इसका श्रेय काफी हद तक राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी कि एन डी एम ए को दिया जा सकता है। इसकी स्थापना से पहले कुदरती आपदाओं को सिर्फ इस रूप में देखा जाता था कि आपदा के बाद बचाव और राहत के काम किस तरह किए जाएं। अब इस सोच में बदलाव आया है। यह आपदा से पहले बचाव के तरीके, उससे निपटने की तैयारी और नुकसान करने कम करने संबंधी उपायों पर ध्यान दिया जाता है। साथ ही आपदा के बीच बीत जाने के बाद राहत और पुनर्निर्माण के काम पर है। एक समग्र रणनीति का ही नतीजा है कि अब आपदा में एक पूरा तंत्र सक्रिय हो जाता है, जो न सिर्फ प्रभावित क्षेत्रों से लोगों को बाहर निकालता है बल्कि उनके ठहरने और खाने पीने का भी पूरा इंतजाम करता है। इसी कारण amfan तूफान गुजर जाने के तुरंत बाद उड़ीसा में जनजीवन सामान्य होने लगा है। ठीक है, याद रखिए ये सभी बातें आपके एन डी ए के एन डी एम ए के पूर्व अध्यक्ष बता रहे हैं। ठीक है, यही सही है कि कोरोना संक्रमण के काल में amfan जैसे संकट से लोगों को बचाना कम जोखिम भरा नहीं है। प्रभावित क्षेत्रों से लाखों लोगों को बाहर निकाला और उन्हें किसी सुरक्षित स्थान पर एक साथ रखने से कोरोना का संक्रमण फैलने का खतरा है। जब पीने का पानी ही सीमित मात्रा में हो तब यह अपेक्षा नहीं की जा सकती है कि लोग बार बार साबुन से हाथ धोएंगे। मगर पिछले दो महीने के जागरूकता अभियान ने लोगों को इतना सजग यानी कि जागरूक बना दिया कि वे स्वयं सावधानी बरतने लगे। संभव है कि उन्हें मास्क, सैनिटाइजर वगैरह भी उपलब्ध कराए गए। लिहाजा उनकी हालत उन प्रवासी मजदूरों जैसी नहीं होगी जो बिना किसी तूफान के ही मुश्किल में मुश्किलों से लड़ रहे हैं। एक बात तो आप लोगों को हमें समझ में आ गई होगी कि कोई भी तूफान हो, कोई भी आपदा हो, मानव जनित हो फिर चाहे प्राकृतिक जनित हो, लेकिन इनसे सबसे ज्यादा जूझता कौन है? वही आदमी जो असहाय है, गरीब है, यानी कि इस तरह से मौत से जिंदगी गुजार रहा है लड़ लड़ कर। अब आप कोरोना को ले सकते हैं, अभी हाल की घटनाओं में amfan को दे सकते हैं। इसमें कोई आर्थिक स्थिति से जो मजबूत होगा वो उसकी किसी की जान नहीं गई होगी, क्योंकि वो व्यवस्था कर चुका होगा अपनी पहले भी। वर बहरहाल किसी आपदा के दौरान दो बातों का खास ध्यान रखा जाता है। पहली बात जान की रक्षा करना, दूसरी सरकारी और निजी संपत्तियों काम से कम से कम नुकसान। चक्रवाती तूफान में इस तरह के नुकसानों को रोकना इसलिए मुश्किल होता है, क्योंकि हवा की तेज गति, समुद्र की ऊंची लहरें, मूसलाधार बारिश आपस में मिलकर संकट को भयावह बना देती है। हालांकि पूर्व सूचना के साथ साथ राज्य सरकार द्वारा उठाए गए कई कदम भी अब मददगार साबित होने लगे, जैसे अब अब आधुनिक जी पी एस का इस्तेमाल करने लगे हैं। वे हवा की गति और लहरें, समुद्री लहरों की ऊंचाई और बारिश की तीव्रता का आकलन करके प्रभावित इलाकों की पहचान करने लगे और वहां से लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लेते हैं। अपने यहाँ दो हज़ार आठ में ही चक्रवाती तूफान संबंधी दिशा निर्देश तैयार किए गए थे। उससे पहले दो हज़ार छह से ही चक्रवाती तूफान और अन्य आपदाओं के मद्देनजर मॉक ड्रिल का काम सभी राज्यों में शुरू हो गया था। इससे भी राज्यों को काफी फायदा मिला है। आपकी दिक्कत तब आती है जब ऐसे दिशा निर्देशों को नजरअंदाज किया जाता है, यानी कि आपको पता चल जाए कि आगे कुआं है, फिर भी आप जानते हुए उसे नजरअंदाज कर कर उसमें गिर जाए, तब आपको नुकसान होता है। तो यही हाल हमारे देश की है कि हम लोग समस्याओं को जानते हुए भी उन्हीं समस्याओं में से लिपट जाते हैं, यानी कि जुड़ जाते हैं। ठीक है, आप समझ सकते हैं। पश्चिम बंगाल में साल दो हज़ार नौ के आइला तूफान में जब काफी नुकसान हुआ था, तब प्रधानमंत्री कार्यालय के निर्देश पर मैं प्रभावित इलाकों में गया था। कौन? ये आपके उपाध्यक्ष साहब। हमारी टीम का प्रस्ताव था कि पश्चिम बंगाल में भी उड़ीसा या आंध्र प्रदेश की तरह तूफान राहत केंद्र बनाया जाए। इन वर्षों में इस पर कितना काम हुआ है यह तो मुझे पता नहीं, लेकिन वहाँ इसके लिए जगह का मिलना मुश्किल था और फिर उसके डिजाइन को बदलने की जरूरत थी, क्योंकि वहाँ मिट्टी भुरभुरी थी। इससे लागत भी बढ़ रही थी। हर आपदा से हमें सीखने का मौका मिलता है। यानी कि यहाँ सीधा सा कहने का मतलब है कि कोई भी समस्या आती है आपके सामने, उससे आपको सीखना चाहिए। जैसे आप गिरे, कहीं आप गाड़ी से जा रहे हैं, कहीं गड्ढा है उस रोड पर, आप गिर जाते हैं या आपकी गाड़ी पंचर हो जाती है या कुछ टूट जाता है, तो आपको सीख लेना चाहिए कि उस गड्ढा, फिर आपको याद रहेगा कि हाँ उस सड़क सड़क पर गड्ढा है, हमें धीरे चलना चाहिए, यानी कि हमें देखभाल करके देख कर चलना चाहिए। तो इस तरह की जो भी समस्याएं आया करें उनसे बेहतर समझा जाना चाहिए उन्हें और उनसे सबक लेना चाहिए। amfan भी हमारे लिए ऐसा ही सबक लेकर आया है। इस तूफान का डॉक्यूमेंटेशन यानी दस्तावेजीकरण होना चाहिए। आमतौर पर हम यह तो ध्यान रखते हैं कि किस काम से हमें कितना फायदा मिला है, मगर यह भूल जाते हैं कि किस काम को ना करने से कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसके साथ साथ यह आकलन भी किया जाना चाहिए किसी काम को गलत तरीके से करने से हमें नुकसान तो नहीं हुआ है। हमें अपनी सफलता और विफलता सब कुछ बात और रिकॉर्ड दर्ज करना चाहिए। अगली आपदा से निपटने की रणनीति बनाने में उसका इस्तेमाल करना चाहिए। इसी तरह एक अध्ययन यह भी होना चाहिए कि जलवायु परिवर्तन का इन तूफानों पर कितना असर हुआ है। बेशक पिछले कुछ वर्षों में चक्रवाती तूफान की बारंबारता बढ़ गई है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि इसकी वजह जलवायु परिवर्तन है। हाँ, जलवायु परिवर्तन से कम से कम कम समय में तेज बारिश की आशंका जरूर बढ़ गई, जिससे काफ़ी नुकसान होता है। रही बात भौतिक संपत्तियों के नुकसान की, तो इसे लेकर जो दिशा निर्देश हैं उनमें कहा गया है कि उसी आपदा को मानक मानकर बनाकर निर्माण कार्य होने चाहिए जिससे सार्वजनिक या निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचा है। इससे अगली बार उस तीव्रता की आपदा उसकी कुछ बिगाड़ नहीं पाते। परेशानी की बात यह है कि इस पर अमल नहीं हो रहा है, जबकि इस, इसमें तुलनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं होता है। तो समझ में आया है, amfan तूफान आया हुआ था। तो आप लोग समझते रहिए, याद रखिए आदमी की ज़िंदगी, इंसान की ज़िंदगी एक मुसीबत से भरी हुई ज़िंदगी है। अगर आपकी ज़िंदगी में मुसीबत नहीं आ रही है, सब कुछ नॉर्मल होता जा रहा है, तो हकीकत यही है कि आप लोग कुछ सरल काम कर रहे हैं। यानी कि जब आप मुश्किल का कोई काम करते हैं तो उसमें कई पड़ाव आते हैं, कई बार आप गिरते हैं, कई बार उठते हैं, तो असल में वही ज़िंदगी होती है। उसी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है और उसी से आप लोग मजबूत होते हैं। ठीक है।